Hello parents, Kaise ho aap sab? I hope aap log thik honge. Chaliye dekhte hain ki aaj ka hamara topic kya hai math mein, ठीक है। आज का हमारा टॉपिक है मैथ में number counting. Agar aapne baccho ko वन टू हंड्रेड नंबर की प्रैक्टिस करा चुकी है, करा दी है एंड उनको मैथ के सिंबल्स बता दिए हैं, उनकी प्रैक्टिस हो चुकी है, तो एक मेन टॉपिक आता है इसमें कि number counting. बच्चे अगर number counting ही करना नहीं जानेंगे तो उन्हें एडिशन, सब्सट्रैक्शन, चाहे मैथ के कोई भी क्वेश्चन हो वो सॉल्व नहीं कर सकते। तो इसलिए बच्चों को मैथ में number counting की प्रैक्टिस कराना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो देखते हैं कि बच्चों को number counting की प्रैक्टिस कैसे कराई जाए, ठीक है। देखिए इस टाइप के फिगर्स आप ड्रॉ कर लीजिए। छोटे बच्चों के लिए फिगर के थ्रू पढ़ाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि बच्चे जो होते हैं वो कलरफुल फिगर देख के बहुत अट्रैक्टिव होते हैं। तो इस वजह से आप कोशिश करिए कि बच्चों को जब भी पढ़ाने के लिए बैठिए तो इस तरीके के फिगर ड्रॉ कर लीजिए खुद। आ, करेंगी तो ज़्यादा बढ़िया है, नहीं है आपके पास टाइम तो आप बुक में भी प्रैक्टिस करवा सकती हैं, ठीक है। तो आगे का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से मेरी मोस्ट रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, कमेंट कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज, ठीक है। तो देखिए बच्चों को number counting कैसे करवाएं। देखिए अगर आपका बच्चा वन टू हंड्रेड की प्रैक्टिस कर चुका है तो इस टाइप से पहले आप फिगर ड्रॉ कर लीजिए, उसके सामने आप बॉक्सेस बना लीजिए। उसके बाद आप बच्चों को बताइए कि ये जो है आपका ये क्या है, मतलब ये बॉल है और ये कितनी बॉल है, मतलब उसकी क्वांटिटी उसको बताइए कि ये कितनी बॉल है, ठीक है। तो बच्चे को जब आप बताएंगे कि ये वन है तो बच्चा जो है समझेगा कि ये मेरा सिंगल है, इसको वन कहते हैं, तो वो बोलेगा ठीक है ये वन है, ठीक है। तो ये आपका वन हो गया। अब वन आप ये देखिए बॉक्स उसके सामने बने हुए हैं तो आप उसमें वन लिखवाइए बच्चों से खुद से, ठीक है, इस टाइप से, ठीक। ये वन हो गया। फिर आप बच्चों को इसी तरीके से काउंटिंग करवाइए, जैसे कि ये वन है, फिर ये टू है क्योंकि यहाँ पे टू बॉल्स है तो ये वन और टू, यहाँ पे टू फिर लिखवाइए इस तरीके से, ठीक है। फिर इसी तरीके से आप थ्री, वन टू थ्री, फिर यहाँ पे आप थ्री करवाइए। बच्चों को ब, एक बार खुद करके बताइए, उसके बाद बच्चों से कहिए कि वो खुद जो है number counting करें। फिर उसके बाद ये देखिए यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे फोर है, ठीक है। फिर आप कहिए कि यहाँ पे कितनी बॉल है तो बच्चा काउंट करेगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। बच्चों से बोलिए कि ऐसे मन में नहीं, बोल बोल के काउंट करें और यहाँ पे लिखें, जैसे यहाँ फोर हो गया। अब यहाँ पे कितनी बॉल्स है, one two three four five, ठीक है। ये तो हमारी हो गई बॉल बॉल अरे फिगर में बॉल के थ्रू बच्चों को number counting. अब यहाँ पे देखिए ये फिगर है आइसक्रीम का, ठीक है। तो देखिए बच्चों को जो अट्रैक्टिव लगे उसी का फिगर आप बनाइए तो बच्चे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लेंगे।
इंटरेस्ट लेंगे पढ़ाई में। तो ये देखिए यहाँ पे भी वन है तो ये हो गया वन, ठीक। यहाँ पे टू आइसक्रीम है तो बच्चों से बोलिए कि कितनी आइसक्रीम यहाँ पे है काउंट करें, तो वन एंड टू, तो ये हो गया आपका टू। इसी तरीके से वन टू थ्री, ये आपका थ्री हो गया, थ्री आइसक्रीम्स हैं। तो बच्चों को इस तरीके से करवाइए, ये वन टू फाइव की प्रैक्टिस करवाइए और फिर उसके बाद इस तरीके से वन टू टेन की प्रैक्टिस करवाइए। अब देखिए वो तो था बॉल का और आइसक्रीम का, यहाँ पे क्या हो गया आपका बैलून्स हो गया, ठीक है। तो बैलून है तो यहाँ बच्चों से कहिए कि यहाँ पे कितने बैलून हैं, तो फिर से बच्चों को प्रैक्टिस करवाइए। जैसे वन बैलून है, वन, फिर यहाँ पे वन एंड टू, तो ये हो जाएगा आपका टू बैलून है, ठीक है। फिर one two three, three balloon है। इस तरीके से बच्चों को काउंट करवाइए, जैसे वन टू थ्री फोर। तो पहले आप जो है बच्चों को वन से लेके टेन तक की प्रैक्टिस करवाइए। इस तरीके से आप अगर उसको रोज़ एक एक प्रैक्टिस करवाएंगे, जैसे कि वर्कशीट की one to ten, eleven to twenty, इस तरीके से करवाएंगे तो बच्चों को काउंटिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और वो सॉल्व कर लेंगे क्वेश्चंस अगर आप उस तरीके से बच्चों को सॉल्व करवाएंगे तो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बच्चों से दो तीन आप बताइए करके, उसके बाद बच्चों से बोल दीजिए कि जो है काउंट करके खुद यहाँ पे जो बॉक्सेस बने हुए हैं उसमें लिखिए। जैसे one two three four five, यहाँ पे कितने बैलून हैं, तो यहाँ पे बच्चों से बोलिए जितनी भी बैलून हैं आप काउंट करिए और यहाँ पे लिखिए, ठीक है। तो ये तो हो गया इस तरीके से बच्चों को number counting बताना, ठीक है। अगर आप इस तरीके से फिगर नहीं ड्रॉ कर पा रही हैं, वैसे तो बहुत इजी होता है, अगर आप नहीं ड्रॉ कर पा रही हैं तो इस तरीके की बुक्स आती हैं, ये देखिए इस तरीके की बुक्स आती हैं, इसमें फिगर्स बने हुए होते हैं, बस आपको इसमें क्या करना होता है, सब कुछ इसमें ड्रॉ है। देखिए अगर आपको दिख रहा होगा इसमें सब कुछ ड्रॉ है, बस आपको बच्चों से ये कहना है कि इसमें काउंट करें कि जो भी फिगर ये बने हुए हैं वो कितने और इस साइड आपको लिखना है। जैसे यहाँ पे देखिए कैट ड्रॉ है इसमें, तो कैट कितनी है बच्चों से बोलिए काउंट करें और लिखे। जैसे one two three four five six, six है तो यहाँ पे बच्चों से कह दीजिए यहाँ पे ऐसे सिक्स लिखा जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे सिप कितनी है, one two three four five six seven eight nine, यहाँ पे नाइन है, बस आपको यहाँ पे बच्चों से नाइन लिखवाना है। फिर यहाँ फ्लावर कितने हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है, तो ये यहाँ पे आपको फोर, ऐसे इस टाइप से भी आप कर सकती हैं अगर आपके पास बुक है तो, ठीक है। अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप खुद फिगर ड्रॉ करके समझा सकती हैं। और एक तरीके से भी आप बच्चों को बता सकती हैं कि काउंटिंग कैसे होती है। जैसे ये कलर्स है, कलर है या फिर कोई भी चीज़ ले लीजिए आप बच्चों को दे दीजिए, ठीक है। जैसे ये आ, कितने कलर हो गए हैं, one two three four five six, ठीक है। सिक्स कलर दे दीजिए पहले बच्चों को। जैसे आप वन से लेके अगर टेन तक की प्रैक्टिस करवा रही हैं तो पहले वन कलर दीजिए, नहीं तो ऐसे डायरेक्टली दे दीजिए और बच्चों को कलर और बोलिए कि काउंट करें। जैसे one two three four five six, इस तरीके से भी आप बच्चों को काउंटिंग करना सिखा सकती हैं। फिर फोर कलर दे दीजिए, फिर बोलिए अब ये कितने कलर हैं, तो बच्चे क्या काउंट करेंगे one two three फोर। ये आपके पास फोर कलर है। इस तरीके से भी आप बच्चों की प्रैक्टिस करवा सकती हैं। देखिए ये number counting करवाना बहुत ज़रूरी होता है। काउंटिंग करना बच्चों को आना चाहिए, तभी वो मैथ के क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। जैसे एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन हो गया, कोई भी क्वेश्चन हो, अगर उनको काउंटिंग करना नहीं आता है तो उनको बहुत प्रॉब्लम होगी। इस वजह से बच्चों को अपने number counting करना पहले सिखा दीजिए, उसके बाद आप क्वेश्चंस एडिशन और सब्सट्रैक्शन के सिखाइए, ठीक है। आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ। तब तक ऑलवेज़ बी हैप्पी।